Hello students, welcome to our channel. Video को लाइक ज़रूर कीजिएगा स्टूडेंट्स, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम क्वेश्चन नंबर वन से लेकर टेन तक आपका model question paper math class ten कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन करने जा रहे हैं, निम्न में से कौन सा द्विघात समीकरण है। सबसे पहले हम द्विघात समीकरण को समझ लेते हैं स्टूडेंट्स। जैसे ये हमारा एक्स स्क्वायर प्लस टू, ये आपका एक द्विघात बहुपद है और बराबर अगर देकर हमने ज़ीरो दे दिया तो ये एक द्विघात समीकरण बन गया। तो ध्यान दीजिएगा बच्चों, द्विघात समीकरण में जो x का जो हाईएस्ट पावर होता है वो टू होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहला क्वेश्चन देखते हैं, पहला ऑप्शन देखते हैं। तो देखो x को x से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर देखो x x माइनस थ्री बराबर यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस सेवन। तो ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, x को x से मल्टीप्लाई किया, x square minus three x बराबर एक्स स्क्वायर माइनस सेवन। ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ऑप्शन ए है ये आपका क्या है, द्विघात समीकरण नहीं है, क्योंकि x का हाईएस्ट पावर कितना हो गया, वन हो गया। बल्कि द्विघात समीकरण होने के लिए हम जानते हैं कि x का हाईएस्ट पावर टू होना चाहिए, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन हम ये देखते हैं क्या है, x प्लस वन का square equal to x square minus five x. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, a प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी वन का square plus two A B यानी टू एक्स बराबर x square minus five x. ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर भी एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, यानी एक्स का हाईएस्ट पावर जो टू था वो कैंसिल हो गया, तो इसलिए ऑप्शन बी भी हमारा ये द्विघात समीकरण नहीं होगा। अब हम तीसरा यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं क्या है, एक्स प्लस वन का स्क्वायर बराबर टू टाइम्स ऑफ यानी दो गुना एक्स माइनस थ्री। यहाँ पर a प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला यूज़ करेंगे, a square plus b square यानी वन का square plus two a b, two Guna x गुना वन यानी टू एक्स बराबर टू एक्स माइनस सिक्स। तो ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, यहाँ पर टू एक्स टू एक्स कट गया और एक्स स्क्वायर प्लस वन और इधर आगे जाएगा तो प्लस सेवन बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पर ध्यान दे सक ध्यान दे सकते हैं आप कि x का जो हाईएस्ट पावर है इस इस ये जो हमारा समीकरण है इसमें x का हाईएस्ट पावर टू है, तो ये एक द्विघात समीकरण है। तो इसका सही जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, ठीक है। स्टूडेंट ये हमारा क्वेश्चन नंबर, ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ट्वेल्व बाद में हम बनाएंगे, थर्टीन यहाँ पर लिखा गया पहले क्या बोल रहा है, a x square plus b x plus c equal to zero के दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे। तो देखो अगर दो भिन्न वास्तविक मूल होते हैं तो फिर क्या कंडीशन होता है वो समझते हैं। सबसे पहले बाबू ये समझ लो, a x square plus b x plus c जो है बराबर जीरो, ये एक द्विघात समीकरण का जनरल फॉर्म है, ठीक है। यहाँ पर आपको पता है कि जो d होता है जिसको हम लोग विविक्त विविक्त कर बोलते हैं, वो होता है d बराबर होता है b square minus four a c, ठीक। बाबू अगर d जब d जब यानी d मतलब b square minus four a c, ये जब ज़ीरो के बराबर आता है तो हमारा जो मूल होता है, जो हमारा आपका शून्यक निकलता है वो कैसा होता है आपको बता दें, यहाँ पर वास्तविक निकलता है, वास्तविक और समान निकलेगा। ध्यान दीजिएगा बाबू कि यहाँ पर द्विघात समीकरण में जो x का जो हाईएस्ट पावर होते हैं वो टू होते हैं, इसलिए इनका जो शून्यक निकलता है यानी तो वो कितना निकलता है, दो ठो निकलता है, के ठो निकलता है, दो ठो, ठीक। तो यहाँ पर दोनों जो शून्यक निकलेंगे, जब d जो है यानी जो हमारा b square minus four A C अगर जीरो के बराबर होता है तो हमारा दोनों जो यहाँ पर शून्यक होते हैं वो वास्तविक होते हैं और समान होते हैं, यानी इक्वल होते हैं, ठीक। यानी अगर एक टू निकला है तो दूसरा भी टू ए निकलेगा, ठीक है, एग्जाम्पल दिए, ठीक। अब दूसरा केस हो सकता है या तो b square minus four A C जो हो सकता है, क्या हो सकता है स्टूडेंट्स, ये आपका बड़ा हो सकता है जीरो से। पहला केस था बराबर हो सकता है, अगर बड़ा होगा तो उस केस में हमारा जो शून्यक होगा कैसा होगा, तो आपको बता दें वास्तविक, वास्तविक मूल, वास्तविक मूल और भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न होंगे। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, ध्यान दीजिएगा, वास्तविक मूल तो होगा, साथ में जो आपका वो जो आपका जो शून्यक होंगे वो अलग अलग होंगे। मिसाल के तौर पर अगर ये दो है तो वो तीन होगा, ठीक है, इस तरीके का अलग अलग होगा, वास्तविक होगा। लेकिन जैसे यहाँ पर समान था, कब समान होता है, जब b square minus four A C बराबर होता है जीरो के। जब b square minus four A C zero से बड़ा होगा तो वास्तविक मूल और भिन्न भिन्न होंगे, आपका जो शून्यक निकलेगा। तीसरा जो कंडीशन होता है, पहला केस याद रखिएगा, पहला, दूसरा ये केस हो सकता है, और तीसरा केस क्या हो सकता है कि यहाँ पर b square minus four A C छोटा हो सकता है ज़ीरो से। तो इस तरह में इस, इस केस में आपका जो शून्यक होते हैं वो कैसे होते हैं, काल्पनिक होते हैं, काल, काल्पनिक, काल्पनिक, या आप ये भी बोल सकते हैं वास्तविक नहीं होते हैं, वास्तविक नहीं होते, नहीं। तो ये हमने तीन चीज़ आपको बता दिया, यानी काल्पनिक जो होते हैं वो कुछ इस तरह से होते हैं, रूट के अंदर माइनस में रहेगा, है ना, निगेटिव में नंबर रहेगा, ठीक है, ये सब काल्पनिक कहलाती हैं। तो ये तीन केस हम आपको बता दिए जो कि इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर स्टूडेंट देखेंगे दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे, तो दो भिन्न वास्तविक मूल, वास्तविक मूल और भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न को दो भिन्न भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो कब होता है ऐसा, जब b square minus four A C zero से बड़ा होता है तब वास्तविक मूल होता है और दो भिन्न भिन्न होते हैं, भिन्न दो भिन्न, दो भिन्न मतलब क्या हुआ, अलग अलग, समझ गए। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी होगा, ठीक। तीसरा नंबर यहाँ पर देखेंगे द्विघात समीकरण x square plus x minus one equal to zero के मूलों की प्रकृति है, कैसी प्रकृति है, तो इसको हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ पर x square X square plus x minus one equal to zero दिया हुआ है बच्चों। इसको हम कंपेयर करते हैं a x square plus b x plus c बराबर जीरो, इसके साथ हम कंपेयर करते हैं क्योंकि ये हमारा जनरल फार्मूला है द्विघात समीकरण का। तो ध्यान दीजिएगा एक्स स्क्वायर का जो गुना में कितना है, वन है, तो एक्स स्क्वायर का गुना में क्या है, ए, तो ए इक्वल टू वन दिया हुआ है। यहाँ पर एक्स का गुना में क्या है, बी, तो यहाँ पर एक्स का गुना में क्या है, वन, तो बी बराबर हो गया वन। यहाँ पर सी है, यहाँ पर सी की जगह क्या है, माइनस वन, तो ये आ गया माइनस वन। तो अब हम d निकालते हैं, यानी हम मूलों की प्रकृति चेक करने के लिए, मूलों की प्रकृति कैसे चेक करेंगे, जब तक हम d फाइंड करेंगे। D को देखते हैं d कैसे आ रहा है, d जीरो से बड़ा आ रहा है, छोटा आ रहा है, बराबर आ रहा है। तो अगर d मालूम मालूम चल जाएगा तो जो मूलों की प्रकृति वो भी मालूम चल जाएगा। तो d बराबर होगा b square minus four a c, तो b का वैल्यू वन, वन का square minus four into one गुना माइनस वन। ध्यान दीजिएगा वन प्लस फोर, यहाँ पर फाइव, फाइव देखा जाए तो जीरो से बड़ा है, तो जब d जो हमारा यानी d मतलब b square minus four a c जब जीरो से बड़ा होता है तो हमारा कैसा होता है, वास्तविक मूल और भिन्न भिन्न होंगे, ठीक, यानी वास्तविक मूल भिन्न भिन्न मतलब क्या, असमान, वास्तविक तथा असमान, भिन्न भिन्न मतलब अलग अलग ना, समझ रहे हैं ना। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. तो मूलों की प्रकृति कैसी होगी, वास्तविक तथा असमान। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कह रहा द्विघात समीकरण दिया हुआ है, इसका विविक्त कर क्या होगा। <clears throat> तो यहाँ पर आपको द्विघात समीकरण दिया हुआ है x square minus x plus three बराबर ज़ीरो, ये द्विघात समीकरण दिया है। आपको विविध कार मतलब d निकालने बोल रहा है, तो d बराबर हम लोग जानते हैं क्या होता है, b square minus four a c. तो b, a और c तीनों का वैल्यूज चाहिए, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ गुना में जो है वो हो गया ए बराबर वन, एक्स के साथ जो गुना में माइनस वन है तो बी बराबर माइनस वन और सी बराबर ये जो पूरा क्या है थ्री। अब हम क्या करेंगे, b के जगह माइनस वन का square minus four into one गुना थ्री, तो यहाँ पर हो गया वन माइनस चार तिया बारह, तो बारह वन माइनस बारह यानी माइनस एलेवन, तो ये क्या है जीरो से छोटा है, जितना भी निगेटिव नंबर होते हैं वो जीरो से लेस होते हैं, ठीक, क्लियर है, कोई इसमें डाउट नहीं। तो यहाँ पर d आप देख सकते हैं यानी b square minus four a c जो आया वो क्या है, छोटा आया जीरो से। तो हमारा हमने क्या बताया, जब b square minus four a c जब जीरो से छोटा होगा तो क्या होगा, तो आप देख सकते हैं जब b square minus four a c zero से छोटा होता है तो काल्पनिक या वास्तविक नहीं, ठीक है, तो काल्पनिक या वास्तविक नहीं, तो कौन सा इसका सही आंसर होगा। अच्छा, यहाँ पर बेसिकली हमको, यहाँ पर हमको केवल डी का वैल्यू निकालना है, ये इसका प्रकृति नहीं पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, माइनस एलेवन, ठीक है, तो ऑप्शन डी इज करेक्ट.
स्टूडेंट ये क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कह रहा प्रथम पद यानी ए एवं सार्वंतर डी वाले एपी का एनवा पद निम्न से चुने। तो ध्यान रखिएगा ये फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, प्रथम पद जिसमें ए है और एन जो है हमारा एनवा पद कहलाता है और डी हमारा सार्व डिस्टेंस कहलाता है, सॉरी सार्व अंतर कहलाता है। तो इसका फॉर्मूला होता है A N equal to A plus, sorry ये वाला formula A N equal to A plus N minus one into D, ये सही ऑप्शन है, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह है स्टूडेंट्स, क्या कह रहा है, ten seven four and dot dot दिया हुआ उसका तीसवा पद। देखो जब तीसवा पद बोले, तीसवा पद बोले निकालने के लिए तो कुछ करना नहीं, सबसे पहले देखो पहला टर्म कितना है यानी फर्स्ट टर्म यानी पहला पद कितना है ए बराबर टेन, सार्व अंतर कितना है तो डी बराबर हो जाएगा सेवन माइनस ये जो दूसरा और पहला पद घटा दो, सेवन माइनस टेन यानी माइनस थ्री। तो अब आराम से आप तीसवा पद यानी याद रखना जब भी तीसवा पद बोले अट्ठाईसवां पद बोले कोई भी तो ए थर्टी, अगर अट्ठाईसवां पद बोलता तो अट्ठाईसवां पद बोलता तो ए ट्वेंटी एट लिखते, तो ए थर्टी बराबर होगा A plus twenty nine D, ठीक है। बस थर्टी में एक कम कर देना यहाँ पर। अब कैसे आया तो समझ लो ये फॉर्मूला जो होता है यहीं से आया है, ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो यहाँ पर ये जो थर्टी, थर्टीवा तीसवा पद जो बोल रहा है ना, तो यहाँ पर एन के जगह थर्टी डाल देना है, तो ए प्लस एन के जगह थर्टी, थर्टी माइनस वन, तो देख ले, देख सकते हैं आप ट्वेंटी नाइन डी आया, ठीक है। तो ये फॉर्मूला नहीं लगा के डायरेक्ट आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। बस याद रखना यहाँ थर्टी होगा तो यहाँ पर उनतीस हो जाएगा, ठीक। तो क्या होता है ए बराबर कितना है टेन प्लस डी बराबर माइनस थ्री, तो यहाँ हो जाएगा टेन माइनस उनतीस, तीन नंबर सत्ताईस का सात, हाथ में रहा दो, तीन दूना छः दो आठ, तो यहाँ हो जाएगा आपका जाके माइनस सेवेंटी सेवन, ये इसका आंसर हो जाएगा minus seventy seven, option C is correct. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, क्या है यहाँ पर three eight thirteen eighteen and dot dot का कौन सा पद जो है हमारा सेवेंटी एट है, कौन सा पद जो है सेवेंटी एट है वो हमको नहीं पता। तो यहाँ पर हम इस तरह का जब भी क्वेश्चन आएगा तो यहाँ पर आपको मान लेना है कि एनवा पद, एनवा पद जो है आपका सेवेंटी एट है, ऐसा मान लेना है, ठीक। जब आपको पता नहीं रहे तो ए एन बराबर एनवा पद मतलब ए एन, ए एन बराबर सेवेंटी एट, तो यहाँ पर आपको कौन सा पद निकालना है, तो एक फॉर्मूला होता है ना, अभी हमने बताया था A N equal to A plus N minus one into D. तो ए एन बराबर कितना है सेवेंटी एट और ए मतलब पहला पद कितना है थ्री, एन माइनस वन और डी यानी एट माइनस थ्री यानी फाइव, तो सेवेंटी एट बराबर three plus five N minus five, तो सेवेंटी एट बराबर कितना हो गया फाइव एन, कितना हुआ पाँच में तीन गया दो, तो यहाँ पर अठहत्तर और प्लस दो बराबर फाइव एन, तो फाइव एन बराबर एट्टी, तो एन बराबर हो गया एट्टी बाई फाइव यानी फाइव वन जो फाइव और फाइव सिक्स है थर्टी सिक्स, यानी हमारा सोलह, यानी हमारा सोलहवा जो पद होगा वो हमारा कितना होगा आपका जाके सेवेंटी एट होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सोलहवा पद, बोला ना कौन सा पद, तो सोलहवा पद हमारा सेवेंटी एट है।
ठीक। अब हमारा अठारह नंबर बोल रहा है समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं होती है, तो याद रखिएगा समरूप त्रिभुज की जो संगत भुजाएं होती है वो समानुपाती होती है, ठीक है। अगर इसका अगर आपको इंट्रोडक्शन चाहिए तो आप इंट्रोडक्शन के लिए बोल सकते हैं, हम बना देंगे, ठीक है। यहाँ पर उन्नीस नंबर बोल रहा है दो समरूप त्रिभुज की भुजाएं फोर अनुपात नाइन के, फोर अनुपात के नाइन के अनुपात में है, ठीक है, फोर इस टू नाइन के अनुपात में है, इन त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। देखो दो समरूप त्रिभुज, त्रिभुज कैसा है, समरूप है। समरूप में क्या होता है, छोटा बड़ा होता है साइज, है ना, शेप देखने में सेम है। मान लो A B C D E F, तो ये दोनों त्रिभुज क्या है आपके समरूप हैं, ठीक। तो और कह रहा है कि इनका जो भुजाओं का जो साइड है, मान लो ये फोर है, ये नाइन है, ये फोर इस टू नाइन दिया हुआ है, तो इन त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। तो ध्यान रखिएगा जब त्रिभुज आपका समरूप होंगे तो इनका जो क्षेत्रफल होगा, जैसे आपका ट्रायंगल ए बी सी का जो क्षेत्रफल होगा, ए बी सी का जो क्षेत्रफल होगा और यानी त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात और ट्रायंगल डी ई एफ का क्षेत्रफल, इन दोनों क्षेत्रफल का अनुपात जो होगा, कुछ करना नहीं है, ये जो साइड दिया है इसका संगत साइड कौन, फोर बाई नाइन, यानी ए बी बटा बी सी, ए बी बटा डी ई, सबका स्क्वायर कर दो, इसका वर्ग चढ़ा दो, बराबर हो गया बी सी बटा ई एफ, सबका वर्ग चढ़ा दो, बराबर ए सी बटा डी एफ बराबर इस पे वर्क कर दो, ठीक। तो यही होता है फार्मूला, कुछ करना नहीं है। देखो फोर इस टू नाइन दिया हुआ है तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पर फोर डालोगे, यहाँ पर नाइन डालोगे, तो फोर बटा नाइन का स्क्वायर, फोर बटा नाइन का स्क्वायर हो गया सोलह बटा एट्टी वन, तो ये इसका आंसर हो गया। यानी, यानी ये ट्रायंगल, ये त्रिभुज और ये त्रिभुज का जो क्षेत्रफल का जो अनुपात है वो कितना हो जाएगा, सोलह अनुपात एट्टी वन। तो ये याद रखना, ये चीज़ याद रखना, जब भी अगर त्रिभुज सिमिल, त्रिभुज समरूप होंगे तो उनका जो, उनका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, बराबर होगा ए बी बटा डी ई, यानी जो आपका संगत साइड्स का जो अनुपात है, संगत भुजा का जो अनुपात है, सबका संगत भुजा देख सकते हैं बी सी और ई एफ का, सबका यहाँ पर बस उस पर क्या चढ़ कर देना है, वर्क कर देना है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन सोलह बटा इक्यासी हो गया। ये ट्वेंटी नंबर कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी है, एक त्रिभुज ए बी सी लिख दिए हम यहाँ पर, और कह रहा है ए बी जो है वो सिक्स रूट थ्री है सेंटीमीटर और बी सी जो है वो सिक्स सेंटीमीटर है और ए सी आपका बारह सेंटीमीटर है। तो ध्यान रखिएगा बाबू, आपको हमने बताया था पाइथागोरस थ्योरम, यानी पाइथागोरस प्रमेय एक पढ़े थे आपकी, एच स्क्वायर जो होता है वो P square plus B square, ये किस, ये जो फॉर्मूला है, ये पाइथागोरस थ्योरम जो होता है यानी प्रमेय, ये अप्लाई होता है जब ट्रायंगल मेरा कैसा हो, राइट एंगल ट्रायंगल हो, समझे।
तो यहाँ पर कोण बी का वैल्यू बोल रहा है, तो कोण बी का वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले हमको ये देखना होगा क्या ये कौन राइट एंगल ट्रायंगल है। तो राइट एंगल ट्रायंगल अगर तभी होगा जब ये पाइथागोरस थ्योरम प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय जो है अप्लाई करेगा। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कोई भी दो साइड का स्क्वायर का सम थर्ड साइड के स्क्वायर के सम के स्क्वायर के इक्वल है कि नहीं। जैसे हम देख लेते हैं, जैसे सिक्स रूट थ्री का स्क्वायर करते हैं प्लस सिक्स का स्क्वायर करते हैं, तो सिक्स रूट थ्री यानी छत्तीस दिया तीन छक्के अट्ठारह का तीन एक सौ आठ और छत्तीस कितना हुआ वन फोर्टी फोर। उसके बाद ए सी का स्क्वायर करके देखते हैं, जैसे ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर और हम ए सी का स्क्वायर देखते हैं, तो ए सी का स्क्वायर कितना बारह, बारह का स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा ए बी स्क्वायर है और बी सी स्क्वायर है वो बराबर आ रहा है ए सी स्क्वायर। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस त्रिभुज में पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई हो रहा है। तो ध्यान रखिएगा इन दोनों के स्क्वायर के सम किसके बराबर, इसके बराबर है। तो हमारा ए सी क्या है, हमारा हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, ये हमारा हाइपोटेन्यूज जिसको हम लोग कर्ण बोलते हैं। तो कौन सा कर्ण है, ये वाला कर्ण है, ठीक, क्लियर, कोई इसमें डाउट, नो प्रॉब्लम। हेलो, तो यहाँ पर हमारा जो एंगल होगा ये कौन सा एंगल होगा, ये 90 डिग्री होगा। तो एंगल बी का वैल्यू बोला था, तो यहाँ पर 90 डिग्री, ठीक है। जो 90 डिग्री का कोण बनेगा वो जो कर्ण होगा उसके जस्ट सामने होगा, कर्ण के सामने। तो ये देख सकते हैं 90 डिग्री का कोण बना, ठीक है, एंगल बी 90 डिग्री बना। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। Thank you so much for watching this video.